नमस्कार दोस्तों, Moto G fifty one five G phone का अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाने वाला हूं। तो इस तरह से कुछ बॉक्स आपको मिल जाता है। और आपको बता दूं, जो ये इस बार का जो मैंने ऑर्डर किया था रिलायंस डिजिटल से किया था, तो इस तरह के कुछ इसमें आ जाता है। और अंदर ये सपोर्टिंग के लिए ये वाले बबल वाले आपको पॉलीथीन मिल जाती है और इसी के अंदर आपको बिल वगैरह रहता है। तो चलिए शुरू करते हैं, अनबॉक्सिंग करता हूँ फ़ोन की। और बात करूँ बॉक्स की, तो इस तरह से आपको देखने को कुछ मिल जाता है और चारों तरफ से ब्लू कलर का है, मोटोरोला आपको यहाँ लिखा रहता है। और यहाँ पर कुछ डिटेल में और बैक साइड में आपको मिल जाता है। सत्रह पॉइंट सत्ताईस सेंटीमीटर का है, फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है, five G super fast five G speed है, fifty megapixel triple camera system भी है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। तो चलिए इसको ओपन करता हूँ और दिखाता हूँ आपको फ़ोन। तो ये रहा फ़ोन। तो इस तरह से आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद चलिए हम फ़ोन को निकाल देते हैं। फ़ोन के बारे में अभी करते हैं बात। इस तरह से ब्लू कलर का है ये, blue and black mixture type का है और फ्रंट से कुछ इस तरह से। तो इसको अभी खोलता हूँ थोड़ी देर में। बात करते हैं बॉक्स के अंदर आपको और क्या मिलता है। तो ये एक आपको यहाँ पे कवर अप मिल जाती है। ये इसके अंदर मैनुअल है एक, मैंने ऑलरेडी पहले ही देख लिया है। तो ये इस तरह से कुछ आपको ये मोटोरोला और ये सब इसकी डिटेल वगैरह आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। और ये एक छोटा सा डिटेलिंग मैनुअल है और इसके अंदर और कुछ फ़िलहाल नहीं दिख रहा है, नहीं रहता है। और इसमें आपको मिल जाता है एक ये चार्जर बीस वाट का है, फास्ट चार्जर है। एक घंटा बीस मिनट शायद मुझे लगा था चार्ज करने में। तो ये चार्जिंग है। और बात करते हैं केबल की, तो सी टाइप केबल है, आप ये देख रहे होंगे सी टाइप आपको यहाँ पे केबल मिल जाती है। और यूएसबी तो आपको पता ही है, चार्जिंग में आप लगाएंगे तो आपको चार्जिंग करने लगेगा फ़ोन। उसके बाद ये पिन सिम इजेक्टर आपको मिल जाता है। इसमें थोड़ा यूनिक है, सब में गोल गोल रहता है, इसमें इस तरह से कुछ दिया हुआ जैसे बंदूक टाइप। ये देखिए, ओह नीचे ही गिर गई। ये देखिए इस तरह से कुछ है इसमें। तो ये आप देख रहे हैं, ये आपको मिल जाता है। और अब बात कर लेते हैं हम फ़ोन की। तो फ़ोन की अगर बात करें तो इसके ऊपर पहले ही आपको कवर दिख जाता है, जो कि ये लगा करके ही देते हैं बॉक्स में। तो ये आप देख रहे हैं, ये आपको मिल जाता है लगा लगाया बॉक्स में। और ये है आपका जो मोटो जी, यहाँ पे देखना पड़ेगा G fifty one five G. तो ये है मोटोरोला का फिफ्टी मेगा यहाँ पे लिखा भी है। और ये फ्रंट से कुछ इस प्रकार से है, इसको आप हटाना पड़ेगा आपको, जो यहाँ पे आप ये देख रहे हैं। तो ये हटेगा तो कुछ इस प्रकार से दिखेगा आपको, ठीक है। और फिर इसको ऑन कर लेते हैं।
तो ये हो चुका है ऑन, कुछ इस तरह से ऑन हो जाता है। और देखते हैं कितना समय लेता है ऑन होने में, यहाँ पे रख करके। और बाकी मैंने चलाया भी है काफ़ी समय तक, तो मुझे एक्सपीरियंस तो अच्छा ही हुआ है इस फ़ोन से। और इस तरह से देखिए ऑन हो रहा है।
Hello, Moto.
और ये जो आवाज़ है हेलो मोटो, ये मुझे बहुत पसंद है, स्पेशली इस फ़ोन की, पता नहीं क्यों पर है। तो उसके बाद आ, बात करते हैं सेटअप वगैरह की। तो मैंने सेटअप वगैरह कर लिया था इसमें आ, सब कुछ। और कैमरा की बात कर लेते हैं तो कैमरा कुछ इस प्रकार से आपको दिख जाता है। ये बैक कैमरा है और फ्रंट का देखते हैं, फ्रंट का इस प्रकार से है, आप देख रहे होंगे। यहाँ पे देखिए शूट चल रहा है और ये रहा बैक का। तो बैक का भी ठीक है, मतलब 50 मेगापिक्सल है और फ्रंट 13 है। और इसकी बात करें हम स्लाइड, मतलब चल कैसे रहा है, तो ये देखिए चलने में कोई इशू नहीं है, बहुत बढ़िया है। चार चौंसठ है, चलने में कोई दिक्कत नहीं है। वीडियो वगैरह भी मैंने चलाई थी यूट्यूब पे, तो अगर आप वीडियो चलाते हैं तो आपको काफ़ी बड़ी स्क्रीन फील होगी, क्योंकि नॉर्मल फ़ोन से काफ़ी बड़ा फ़ोन है। जो जिससे मैं शूट कर रहा हूँ रियलमी नाइन प्रो प्लस का, उससे तो लगभग वन एक इतना बड़ा है, इतना आप समझ सकते हैं, मतलब दो उंगली के बराबर यहाँ तक बड़ा है। तो ये है आपका मोटो, फिर से देख लेता हूँ एक बार, Moto G fifty one five G. और यहाँ पे इस साइड में इजेक्टर सिम लगने का यहाँ पे मिल जाता है आपको, ये देख रहे होंगे आप यहाँ पर। और इस साइड बात करें तो यहाँ पे ये सेंसर वगैरह के लिए है, यहाँ पे आप थंब का सेंसर कर सकते हैं, ये वॉइस कम ज़्यादा का। और हाँ, एक चीज़ और बता दूँ, स्पेशल जो इसमें लगा, इसको आप दबाएंगे, जो ये ये तो वॉल्यूम का हो गया, आवाज़ कम ज़्यादा का, ये बंद करने का फ़ोन और ऑन करने का, ये है गूगल असिस्टेंट का। इसको अगर आप प्रेस करेंगे तो ये देखिए, ये गूगल असिस्टेंट का है। और यहाँ पर वाईफाई कनेक्ट करेंगे तो आप यहाँ पर बोल सकते हैं।
That, you'll have to turn on Wi-Fi or install a SIM card first.
तो ये मुझे काफ़ी अच्छा फीचर लगा कि यहाँ पर एक बटन है जो ये है, ये आप देख रहे होंगे, और इसको अगर आप प्रेस करते हैं तो आप गूगल असिस्टेंट खोल पाएंगे। देखिए डायरेक्ट, ये मुझे बहुत अच्छा लगा।
For that, you'll have to turn on Wi-Fi or install a SIM card first.
हाँ, तो इसमें अभी सिम कार्ड नहीं है और ना ही वाईफाई है। तो ये है phone Moto G fifty one five G. अगर आपको लेना है तो आप ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक नहीं दूंगा क्योंकि अभी तक मैंने बनाया नहीं है वो एफिलिएट वाला। और बाकी आप ऑर्डर कर सकते हैं। प्राइस की बात करूं तो ये मुझे ऑफ़र में मिल गया था, तेरह हज़ार बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे का पहले मिल रहा था, और फिर उसके बाद ऑफ़र चल रहा था रिलायंस डिजिटल पे, तो कोटक महिंद्रा बैंक उमेश का कार्ड था, उससे मुझे मिल गया तेरह सौ रुपये डिस्काउंट, और ये पड़ा मुझे ग्यारह हज़ार छः सौ निन्यानवे का। और उसके बाद इसको आप अब ख़रीदेंगे तो चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे का हो गया है। तो ऑफ़र देखते रहिए, जैसे ही ऑफ़र आए आप ऑर्डर कर लीजिए। फ़ोन काफ़ी अच्छा है, मुझे तो फ़िलहाल अच्छा ही लगा। मोटोरोला का तो मुझे अच्छा ही लगता है। तो अगर आपको लेना है तो आप ले सकते हैं, लेकिन प्राइस जैसा कि मैंने बताया चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे अभी फ़िलहाल ऑनलाइन दिखा रहा है। बाकी आप इंतज़ार करिए ऑफ़र का और ऑर्डर कर दीजिए जल्दी से किसी कार्ड पे अगर आपको ऑफ़र मिलता है तो। मिलते हैं अगली वीडियो में, इस वीडियो में इतना ही, नमस्कार।